आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आज का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अयस्क झाग प्लवन विधि द्वारा सबसे अच्छी तरह से सांद्रित होता है? आइए आपके पास देखते हैं, चार विकल्प दिए गए हैं। पहला विकल्प है आपके पास गैलेना, दूसरा है मैकेलाइट, तीसरा है मैग्नेटाइट और चौथा है सिडेराइट। इस प्रश्न के हल को यहाँ पर हम देखते हैं। इस प्रश्न के हल में देखने से पहले मैं आपको एक चीज बता दूँ कि झाग प्लवन विधि क्या होती है। एक साधारण शब्दों में झाग प्लवन विधि को समझ लीजिए आप। झाग प्लवन विधि जो है ये क्या है, इसमें होता क्या है, इसमें किसी भी विलयन में, किसी भी मिश्रण में दो तरह के अवयव होते हैं। कैसा एक अवयव हो सकता है पहला वाला जो कि होगा जल प्रेमी होगा, है ना, जल प्रेमी होगा। जल प्रेमी का मतलब होगा जल के साथ में, पानी के साथ में काफी अटैच रहेगा, जिसको आप क्या कहते हैं, हाइड्रोफिलिक कहते हैं। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अंग्रेजी में भी। और दूसरा वाला जो अवयव होता है, दूसरा कंपोनेंट जो होता है वो जलरोधी होता है, वो जल के साथ में नहीं रुकना चाहता है, वो जल से दूर भागता है, जिसको आप क्या नाम देते हो, हाइड्रोफोबिक नाम देते हो। कैसा, हाइड्रोफोबिक वाला होता है। तो इन दोनों पर, इन दोनों प्रकार के मिश्रणों से जो बना हुआ मिश्रण होता है, इन दोनों प्रकार के, तो उसको अलग करने के लिए हम जो यहाँ पे यूज करते हैं झाग प्लवन विधि का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए झाग प्लवन विधि में क्या होता है, जो जल प्रेमी होगा, जो अवयव जल प्रेमी होगा, जल के साथ में तली में बैठा रहेगा पानी के साथ में, और जो जलरोधी रहेगा वो पानी के साथ ऊपर जो झाग आया हुआ है झाग के साथ में बाहर निकाल लिया जाएगा। इस तरह से अयस्कों का सांद्रण हो जाता है। अब बात आती है कि इस प्रश्न में हम कैसे देखेंगे कि कौन सी विधि उपयोगी है, सॉरी कौन सा विकल्प सही है इस विधि के लिए, गैलेना, मैकेलाइट, मैग्नेटाइट और सिडेराइट में से। तो देखिए जो जितने भी होते हैं झाग प्लवन विधि में, झाग प्लवन में, झाग प्लवन में मैं यहाँ पे लिख देता हूं सल्फाइड के जो अयस्क होते हैं, सल्फाइड के अयस्क जो होते हैं, सल्फर के जो अयस्क होते हैं वो ही झाग प्लवन विधि में सांद्रित किए जाते हैं। अर्थात फ्रोथ फ्लोटेशन मेथड में सल्फाइड के अयस्कों का सांद्रण होता है। तो इसमें से सल्फाइड का अयस्क कौन सा, सल्फर का अयस्क कौन सा है, ये जो गैलेना दिया गया है पहला विकल्प गैलेना जो है, इसको देख लीजिए गैलेना क्या होता है। गैलेना को हम बोलते हैं लेड सल्फाइड, लेड सल्फाइड। अब ये लेड सल्फाइड जिसका सूत्र होता है PbS, अर्थात ये सल्फर का अयस्क है, इसीलिए इस गैलेना का सांद्रण आसानी से हो जाएगा। तो आपका सही उत्तर कौन सा विकल्प है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं उत्तर जो है सही विकल्प, सही विकल्प यहाँ पे है एक, जिसका कौन सा भाग है? गैलेना। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।